तो मैं तैयार होके निकलती हूँ और फिर मिलती हूँ। तो नमस्ते फ्रेंड्स और welcome back to my channel, मैं Neelam आपके साथ। और फ्रेंड्स सब कैसे हो? I hope के सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो मैं तैयार हो गई हूँ और जो मेरी आप वीडियो में हमेशा देखते हो, हम जो फ्रेंड्स अपनी पार्टी या किटी वगैरह करते हैं, अलीशा, आज उसकी है एनिवर्सरी। तो मैंने ये कुर्ती डाली है। ये कुर्ती आपने पहले भी देखी होगी वीडियो में मेरे। तो गर्मी में मैंने ये कॉटन की नॉर्मल कुर्ती डाल ली है और इस पर दुपट्टा हैवी ले लिया है। तो बस मैं निकल रही हूँ और आके मुझे अपना डिनर बनाना है, तो वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। उसमें बहुत अच्छी रेसिपी और मसाला आपके साथ मैं शेयर करूँगी। तो चलिए पहले पार्टी इंजॉय कर लेते हैं। देखिए कमलेश बहुत अच्छी लग रही है और अलीशा मतलब सामने ही है मेरे क्वार्टर के। तो बस हम लोग पहुँच गए हैं और खूब अच्छे से हमने ब्रेड पकौड़े, समोसे, छोले, मतलब अच्छे से उसने खाना वगैरह स्नैक्स वगैरह मंगा रखे थे और कुछ घर में तैयार किए थे। तो <laughs> लवी लवी को आप वीडियो में कम देखते होगे क्योंकि लवी के अभी ना बच्चे छोटे हैं और थोड़ा सा हेल्थ प्रॉब्लम वगैरह चलती रहती है कुछ ना कुछ बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ। और ये है आज की हमारी दुल्हन अलीशा और विभा भाभी की भी कुर्ती बहुत अच्छी लग रही थी जो, और नीतू का और मेरा दोनों से मैच हो रहा था। ब्लैक दुपट्टा विभा भाभी से और कलर सूट कलर मेरा। तो बस विभा भाभी ज़्यादा देर नहीं रुकी थी क्योंकि उनके ट्यूशन वाले बच्चे आ गए थे और वो चली गई थी जल्दी।
मेहंदी लगा के आई बिंदिया सजा के मुझे साजन के घर जाना है मुझे सा घड़ रे पानी छलके हो गई हाय मैं। राम के सो आवे मैं तो रहूँ सु हैप्पी हैप्पी लग के।
तो चलिए निकलते हैं, काफ़ी टाइम हो गया और आज मैं आप लोग के साथ कर रही हूँ एक बहुत ही डिलीशियस मसाला और नमक। ये है जीरा, सौंफ, धनिया और टेस्ट के हिसाब से आप अपना मिर्च कर लें। मैंने चार से पाँच ली हैं। और ये मसाला कहाँ यूज़ करना है वो मैं आपको इसी वीडियो में बीच बीच में बता दूँगी। और जीरे की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखना, सौंफ और धनिया तो कम होगा जीरे से, मतलब थोड़ थोड़ा सा कर लेना कम उसको और मिर्च को। बाकी ड्राई रोस्ट करेंगे हम, बिल्कुल तेज़ गैस पे नहीं करना है, बहुत सिम एकदम गैस का फ्लेम बिल्कुल सिम रहेगा और इनका कलर चेंज नहीं करना है, हमें बस इनका रोस्ट करना है गैस पे। और इस नमक को जो हम तैयार कर रहे हैं, मैं इसी में बता देती हूँ बीच में ही, इसको हम सब्जी में, रायते में और दही बड़े में इसको डालेंगे तो इससे उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और मैं तो हमेशा इसको बना के रखती हूँ, मसाला नमक बोलती हूँ, नमक का भी यूज़ करता है ये और मसाले का भी। तो मसाला नमक मैं ये हमेशा बना के रखती हूँ। तो आज मैं बना रही थी क्योंकि मेरा ख़त्म हो गया था, तो मैंने सोचा चलो आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ।
तो देखिए अब ये मसाला हल्का हल्का मतलब खुशबू आने लगी है भुनने की, कलर चेंज नहीं होता है, बस खुशबू आने लगती है मसालों की। तो मैं इसको निकाल लूँगी प्लेट में। और कुछ मसाले हमें ड्राई लेने हैं मतलब जैसे कि अमचूर, इनको हमें नहीं रोस्ट करना है मतलब ये पिसे हुए रहते हैं, और काली मिर्च को और हींग और नमक हम दोनों लेंगे, काला नमक भी और सफ़ेद नमक भी। तो बस मसाला ठंडा होने पर मैंने उसको मिक्सी जार में डाल लिया है ग्राइंड करने के लिए और बाकी ये मसाले मैं ऐसे ही डाल दूँगी। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच काला नमक और एक ही मैं डालूँगी वाइट नमक, ये सफ़ेद वाला नमक जो हम सब्ज़ी वगैरह में यूज़ करते हैं। तो मैं सेंधा नमक यूज़ करती हूँ तो मैंने सेंधा नमक डाल दिया और बाकी इसको ब्लेंड कर लेंगे। देखिए तो ये पाउडर बनके तैयार हो गया। आप इसको अब सब्जी में ऊपर, जब सब्जी बन जाती है ना, इसको ऊपर से डालना है तो सब्जी में उसी हिसाब से क्वांटिटी में नमक डालें क्योंकि इसमें भी नमक होता है। तो इसको सब्जी में ऊपर से डाल के मिला के और बस गैस बंद करने के बाद इसको सब्जी में मिला दें और रायते और दही बड़े वगैरह में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ लौकी का भरता। आलू का, बैंगन का तो बहुत सुना होगा, आज हम बनाते हैं लौकी का भरता, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए मैं बनाती हूँ। पहले हमने लौकी ले लेंगे। लौकी बड़ी है तो आप दो पीस कर लें और नहीं तो छोटी छोटी लौकी मिल जाए ना तो सबसे अच्छी बात है। तो मस्टर्ड ऑयल लगा दिया है और इसको बिल्कुल गैस का फ्लेम एकदम धीमे कर रखेंगे, सिम करके इसको रख देंगे भूनने के लिए। और इसमें थोड़ा सा ना टाइम लगेगा तो आप बिल्कुल भी गैस का फ्लेम तेज़ ना रखें। अगर लौकी आपके पास छोटी वाली हो ना तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप दो पीस में भी इसको भून सकते हैं। मैंने इसको वीडियो को तेज़ करके दिखाया है, बाकी इसको भूनने में पंद्रह से बीस मिनट लगे। इतने मैंने पूजा वगैरह कर ली और इसको भूनने के बाद इसको बिल्कुल एकदम ढक के बंद करके रख देना है, क्योंकि जो इसकी स्टीम से निकलेगी उसकी वजह से इसका छिलका इजीली निकल जाएगा। तो दो मिनट दो मिनट नहीं, सॉरी, पाँच मिनट के लिए आपको इसको ढक के रखना है। उसके बाद आप चाकू से इसका हल्का सा ऐसे छिलका उतार देंगे तो निकल जाएगा। बाकी आप इसका पीसेस कर लें, कैसे भी कर लें, क्योंकि फिर हमें इसको मैश कर देंगे, क्योंकि लौकी पूरी गली तो है नहीं, वो हल्की सी मतलब फिर भी कच्ची रह जाती है, आधी पक्की आधी कच्ची ऐसे रह जाती है। जीरा डाल दिया, हींग डाल दिया और तेल में ही आप ना हरी मिर्च को डाल दिया करो। हरी मिर्च तेल में डाल के ना अच्छे से भुन जाती है और कुरकुरी लगती है जब खाते हैं उस समय। तो प्याज डाल दिया मैंने, एक प्याज काट लिया था बारीक और ये दो टमाटर की ब्राइंड करके रखे थे, ब्लाइंड करके, तो ये भी मैं डाल दूँगी। पहले मैं प्याज में ही मसाले भून लेती हूँ, मैं टमाटर बाद में डालती हूँ। तो मसाले नॉर्मली हैं, नमक, हल्दी, देगी मिर्च, धनिया पाउडर और जो मैं मसाला बनाया वो मैंने बाद में डालूँगी ऊपर से, तो मैंने उसी क्वांटिटी में अपना मसाले डाले हैं।
बाकी मैं ये टमाटर डाल दूँगी, जब थोड़े मसाले भुन जाएँगे तो मैंने टमाटर डाल दिया। और टम, ये टमाटर अच्छे से पकेंगे मतलब मसाला जब तेल छोड़ देगा तो मैंने इसमें डाल दिया लौकी। और लौकी को जब भी हम चलाएँगे, इसको मतलब पाँच से दस मिनट लगेगा पकने में, क्योंकि पूरी अच्छे से पकी नहीं है। तो इसको हम ढक देंगे और जब भी हम इसको चलाएँगे बीच बीच में तो अच्छा सा इसको मतलब ब्लेंड करते रहेंगे, जैसे भरत, भरता होता है ना उस तरह से। और बस धनिया डाल के इसको तैयार है, धनिया डाल के फिर मैंने इसमें मसाला डाल दिया जो बनाया था और हमारा हो गया लौकी का भरता तैयार। बहुत टेस्टी लगता है, आप लोग भी ट्राई ज़रूर करना। ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।